नमस्कार भाइयों, मैं सादाबाद से पवन तिवारी। बताना चाहूँगा, पक्का आलू लगभग एक महीने का हो चुका है। आप बेल की पोजीशन देख सकते हैं। इस पोजीशन में लगभग सभी किसान भाइयों का दूसरा पानी लग चुका होगा। लगभग तीसरे पानी की तैयारी होगी या किसी की दूसरी पानी की तैयारी होगी। बेल की स्थिति आपको दिखाना चाहूँगा। आप देखिए, अभी बेल जो है बहुत बड़ी हुई नहीं हुई है, बस कूड़ दिखाई दे रहे हैं। और इस टाइम पर पानी लगाने से पहले खाद का प्रयोग अवश्य करें। खाद के साथ यूरिया और जैविक खादों को मिलाएँ, उसके बाद पानी लगाएँ। पहले खाद फिर पानी, यही समझने की है बानी, क्योंकि बहुत से लोग पानी लगाने के बाद खाद डालते हैं, जो कि संचय उपापचय क्रिया के माध्यम से खाद का रिसाव ज़मीन ज़्यादा ले जाती है और पेड़ को, जो पौधे हैं आलू के, उनको खाद कम मिल पाती है। इसलिए पहले खाद डालें शाम को, उसके बाद सुबह पानी लगाएँ। तो खाद का जो पोषण पदार्थ है सारा का सारा पेड़ लेते हैं और आपके आलू का या हर किसी पेड़ का अच्छा सुनिश्चित विकास होता है। सुनिश्चित विकास के लिए हम सुनिश्चित करें कि पहले खाद फिर पानी लगाएँ। खाद, जैविक खाद जो कि जीवांश खाद होती हैं, इनको शाम को डालें, क्योंकि जीवांश गर्मी सहन नहीं कर सकते हैं। जीवांश अगर यदि गर्मी सहन नहीं करेंगे तो धूप में मर जाएँगे, इसलिए शाम को डालेंगे और सुबह में पानी लगाएँगे। आप देखेंगे आलू की पोजीशन। देखिए, हम ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक वृक्ष को दिखाएँगे। देखिए सर, आप देखिए, एक महीने का आलू है, बड़ा सुंदर पेड़ है। किसी प्रकार की nitrogen, calcium, phosphorus, manganese, zinc, sulphate, sulphur, boron, copper, किसी तरीके की भी कोई समस्या नहीं है। वृक्ष एकदम सुंदर है, क्योंकि इसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिश्रित सभी खादों का छिड़काव किया गया है, ऊपर से पानी लगाया गया है। भाइयों, पैदावार बढ़ाने के लिए आप भी एक बार सही तरीके से खेती करें। बहुत अधिक खाद डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन समझने की ज़रूरत है। यदि किसी प्रकार की कोई समस्या हो भाइयों को, तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूंगा, आप बात कर सकते हैं बेझिझक बेहिचक। नमस्कार भाइयों, मैं पवन तिवारी सादाबाद से। चैनल को सब्सक्राइब करें, अन्य लोगों को भी बताएं। यदि किसी समस्या का समाधान नहीं मिल पा रहा है तो आप अवश्य समस्या का समाधान करें।